इन बातों को हमेशा याद रखना जब आप परेशान हो, दूसरे लोगों की negativity आपकी problem नहीं है, दर्द एक part है जिन्दगी में आगे बढ़ने का, इस दुनिया में सारी चीजे temporary हैं, सबसे जरूरी चीज आप क्या कर सकते हैं, आगे बढ़ते रहो बिना कुछ सोचे, हर एक आगे बढ़ने का एक कदम होती है, कभी भी टाइम आपके हाथ से नहीं गया है और लेट नहीं हुआ है, जो आप चाहते हो वो कर सकते हो अभी भी, पांच ऐसे sign की कोई इनसान आपकी दोस्ती के लायक है और आगे तक जाएगा आपके साथ, सारी मुश्किल situations में आप एक एक दूसरे के लिए happy feel करते हो, जब success मिलती है, जलते नहीं, आप हमेशा एक दूसरे के लिए time निकालते हो, कुछ भी हो जाए, आप बिल्कुल नहीं डरते हैं, एक दूसरे को प्यार करने हैं, आप एक साथ मजे करते हो और एक दूसरे की बातों से आपको खुशी होती है जब हम tension में होते हैं, anxiety में होते हैं, तो यह symptoms होते हैं, जो normal हैं, हद से ज़्यादा sweating होना, शब्दों को लिखने में या बोलने में दिक्कत आना, digestion में दिक्कत होना, period cramps होना, या bloating होना, skin redness की दिक्कत होना, चेहरा लाल होना, emotions पे control ना होना, एकदम से irritate हो जाना या रो जाना, यह symptoms common हैं आजकल, जब हम anxiety से गुजर रहे होते हैं, तो शरम की कोई बात नहीं है, शरम करके यह और ज़्यादा खराब होती है, यह 6 आदते अगर सामने वाले इनसान में हैं, जब ही उनके साथ रहें, वन्नों उनको बाइबाइ कर दे, उन इनसानों के साथ रहें, जो अपने फोन को साइड में रख दे और आपसे पूछे कि आपका दिन कैसा गया, जो सचे हो, लोयल हो, आपको कभी भी जूट ना बोले, धोके में ना रखे, बट ये लोग बहुत मुश्किल से निलते हैं, जो आपकी तारीफ करें, ना कि आपकी बाहरी सुंदरता आपकी अंदरूनी, इनर ब्यूटी देखे, उनके साथ रहें, जिनके साथ आप खुलके रह सकते हैं, अजीब भीवियर कर सकते हैं, बिल्कुल एकदम चिल, कड़वा है पर सच है, बस चार दिन किसी कुते को बिसकुट खिलाना, वो चार साल तक आपको याद रखेगा, और चार साल तक किसी इनसान को खाना खिलाना, और चार दिन खाना खिलाए बिना भूल जाना, कसम खा के कहता हूँ, एक मिंट के अंदर वो आपको भूल जाएगा, जितना भी आपने उसके लिए किया है, कड़वा है पर सच है,